अगर आप न्यूसपेपर पढ़ते हो तो आपका दियान कभी ना कभी न्यूसपेपर के बोटम साइद पर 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 तो जरूर ही गया होगा। पर कि आपने कभी सोचा है कि इन कलरफुल डॉट्स का मतलब क्या होता है और इन्हें क्यों यूँज किया जाता है। Actually, newspapers की printing mainly 4 colors को combine करने से होती है जो कि C मतलब cyan, जिसे blue कहते हैं M मतलब magenta, जो कि pink होता है Y मतलब yellow और K मतलब black इन्हें newspapers के basic colors कहते हैं ये dots उनी colors को दर्जाते हैं सबसे बड़ा usage इनका ये होता है कि अगर किसे newspaper की printing fade हो जाए तो बिना newspaper को open की हम इन dots के द्वारा पहचान सकते हैं जो कि कुछ newspaper प्रिंट होते समय फेड हो जाते हैं और बहुत अधिक मातरा में होने के कारण उन्हें एक-एक कोल कर देखना आसान नहीं होता इसलिए इन dots की help से हम अगबार क्यों बिना खोले आसान इसे चेक कर सकते हैं क्या आपको ये fact पहले सी पता था अगर हाँ तो हमें नीचे कमेंट करके चरूर बताना वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब चरूर कर लेना